सिगनेचर तो आज का टॉप्टिक है सिगनेचर क्योंकि आज हम देख रहे हैं कि हर एक वैक्ति का अपना खुद का प्रशनल सिगनेचर होता है तो सिगनेचर होता क्या है सिगनेचर ये आपका एक आडिन्टरी बताता है जैसे आप देखे होंगे कि बहुत सारे बड़ी बड़ी महान वैक्ति जो है वह signature करते हैं और उनकी एक identity होती है जैसे कोई वेक्ति जैसे मान लिजे कि हम सचिनते द्रुकर को लेते हैं तो सचिनते द्रुकर अपना एक sign करता है और वो sign जो है वो काफी famous है और किसी वेक्ति को जब वो कोई भी चाहिए वो टी शट हो चाहिए वो बैट हो चाहिए बॉल हो जब उसमें sign करके देता है तो वो लो काफी अच्छे से उसको मतलब सेल्फ में सजार करके रखते हैं अखी ये signature है क्या? signature है वो आपका एक identity जो आपको बताता है कि ये वेक्ति का ये signature है लेकिन क्या signature ये काफी बहुत असान है बहुत eeasy है या बस चंद कुछ words है नहीं signature एक identity है जिसे बनाने के लिए काफी महनत करना पड़ता है काफी काम करना पड़ता है जब आपकाम करते हैं मेहनद करते हैं और किसी फेरी में बहुत ज्यादा आप इंप्रूफ कर जाते हैं महहनद उसे सबस्ग करने के बाद बहुत फिरमस हैं, तो वह signature आपके लिए год दे जाता है, और वह signature आपको हर एक वैक्ति चाहता है, कि वह signature उसके साथ एक ना एक दिन जलूरे। उसी प्राकर से सजन पिने वकर भी काफी मेहनद किया, काफी काम किया, काफी नाम किया उसके बाद उसके पास अपना एक खुद का signature है जो उसकी identity है और वो जब कोई friend उसके साथ जब मिलने जाता है तो उसे वो signature करके देता है और वो उसे self में रखता है तो यानि कहने मतलब क्या हुआ, जब आप कोई प्रसिदि प्राप कर लेते हैं, तो आपकी signature एक identity होती है और उसके प्रति आप उसके लिए काम करते हैं, तो यानि कि जब आपकी identity बनेगी तो ही आपका signature आपका नाम होगा, लेकिन अब यहाँ बात है कि अब हम लोग जो signature कर रहे हैं तो क्या एक identity बनाता है, जी बिलकुल identity बनाता है, तो क्या हम famous होंगे, तभी यह signature मेरे काम करेगा, नहीं, आप देखे होंगे कि कहीं कहीं किसी bank में, किसी form पे एक फिलिप करते हैं, या कोई check sign करते हैं तो उसमें भी आप अपना professional signature देते हैं और जब signature काम नहीं करता है तो वहां पर आप particular अंगुठा देते हैं यानि कि अंगुठा भी आपका एक signature है, जो उसको identify कर रहा है, वो mechanism वो mechanic जो है वो system है, वो system जो identify कर रहा है वो आपका अंगुठा ही एक signature है तो यहां पर बात है कि signature क्या आम व्यक्ति का signature हो सकता है, बिल्कुल आम व्यक्ति का भी signature हो सकता है, लेकिन क्या होता है कि वो सिर्फ bank तब ही सीमित हो लाता है, bank में ही वो सिर्फ signature करते हैं और उससे वो पैसे निकालते हैं, लेकिन वो signature सिर्फ आम signature बनाने के लिए आपको या तो बहुत ज्यादा महनत करना पड़ेगा बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा तब वह signature आपकी एक identity बन पाती है और लोग आपके उस signature के लिए फिदा होते हैं और आपके लिए कुछ भी कर जाते हैं तो इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि आप भी एक अपना एक identity तयार करें उसके ऊपर काम करें और काम करने के बाद जब महनत करेंगे प्रोग्रेस हो जाएगे तो आपका signature वह आपका identity बन जाएगा और लोग उस signature के लिए लोग काफी महनत करेंगे कि कास वह signature उनके पास भी होता तो ज्यादा ना बोलते हुए आप अप signature के माध्रम से और उस signature को अपनी identity बना करें लोगों के साथ जूड़े धन्यवात